आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी रेमेडी शेयर करने वाली हूँ, ऐसा नुस्खा शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके रुके हुए जो पीरियड्स हैं, जो आपको टाइम से नहीं आ रहे हैं, वो टाइम से आने लग जाएंगे। या आपको पीरियड्स तो होते हैं लेकिन खुल के आपको पीरियड नहीं आते हैं तो वो भी आपको खुल के आने लगेंगे। अगर आपको पीरियड से रिलेटेड और भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको पर्सनली इसका आंसर करूँगी और बताऊँगी कि आप और क्या ले सकते हैं। ये जो रेमेडी है मैंने खुद अपने ऊपर आजमाई हुई है, तो ये मेरी आजमाई हुई रेमेडी है, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ और ये बहुत ही कारगर है। रुके हुए पीरियड आपको एकदम आने लग जाएंगे इसको लेने से और आपके दर्द में भी आपको बहुत आराम मिलेगा और ये बहुत यूज़फुल आपके आपके लिए रहेगी। तो चलिए इसको बनाना मैं शुरू करती हूँ। यहाँ पे मैंने एक स्टील का पैन लिया है, इसके अंदर मैंने एक चम्मच देसी घी डाला है। आप अगर देसी घी नहीं लेना चाहते तो सरसों का तेल भी आप ले सकते हो, लेकिन रिफाइंड ऑयल आपको यहाँ पे नहीं यूज़ करना है, या तो सरसों का तेल या फिर देसी घी। उसके बाद मैंने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच जो होती है, आधी चम्मच, वो मैंने जीरा डाल के उसको तड़का लिया है। आधी छोटी चम्मच जो बिल्कुल छोटी वाली है ये मैंने हल्दी डाली है और यहाँ पे फ्लेम जो है ना वो बिल्कुल कम है, नहीं तो जल जाएगी हल्दी। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा लेके ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। रस नहीं निकाला इसका, रस के साथ डाला है। आप चाहे तो जो इसका जिंजर पाउडर आता है ना वो भी आप ले सकते हैं। देखिए घी इसने छोड़ दिया है, थोड़ा सा तले पे चिपक जाता है क्योंकि स्टील का बर्तन है इसलिए। तो आप इसमें डाल दीजिए दो गिलास पानी भर के और इसको ना अच्छे से हमें पकाना है, अच्छे से इसको उबालना है ताकि ये दो गिलास से आधा हो जाए, एक गिलास रह जाए। और इसको अच्छे से उबालने उबाल लेना है। ये देखिए उबाल लेना है और एक गिलास जो ये रह जाएगा उसमें से आपको आधा आपको सुबह लेना है और आधा आपको शाम को गर्म करके गुनगुना करके इसको लेना है। तो इसको खूब अच्छे से हम इसको पकाएंगे। इसके बहुत सारे बेनिफिट हैं, बहुत सारे, क्योंकि हल्दी जो है ना वो बहुत ही अच्छी होती है। अदरक, हल्दी, जीरा, ये तीनों ही बहुत अच्छा काम करते हैं। और इसको छान लेना है और इसमें आप अगर आप ऐसे तो चाहें तो आप ऐसे ही पी लें, अगर आपको टेस्ट इसका बहुत बेकार लग रहा है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा काला नमक या फिर हिमालयन पिंक सॉल्ट डाल के अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसको ले सकते हैं। तो सुबह शाम लेना है आधा आधा गिलास। और अगर आपको पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, मान लीजिए आपकी ये डेट आ गई है, लेकिन डेट तो आपकी आ गई लेकिन पीरियड आपको नहीं हुए हैं, तो आप पीना शुरू कर दीजिए उसको और आपके आप देखेंगे बहुत जल्दी आपको पीरियड हो जाएंगे इससे। और भी एक वीडियो लेके आने वाली हूँ जिसमें मैं एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आऊँगी जो मैंने खुद यूज़ किया है तीन महीने और मुझे इतना उससे आराम मिला है, क्योंकि मुझे पहले वाइट डिस्चार्ज होता था, वाइट पानी आता था और उसको यूज़ करने से मैं उससे निजात मिल गई है, क्योंकि मैं बहुत दवाइयाँ खाती थी उस चीज़ के लिए और भी बहुत सारे इन्फेक्शन होते हैं उससे रिलेटेड, तो वो भी वो ठीक करेगा। तो जल्दी मैं वो वीडियो लेके आऊँगी। आप ज़रूर ने भी सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ कर लीजिए, कॉमेंट करके बताइए आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, आपको क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको आंसर करूँगी।
जिस किसी।
वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इस रेमेडी को बनाइए और उसको ट्राई कीजिए, आपको इस अपने एक्सपीरियंस ज़रूर आपको शेयर करने हैं, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना है। Bye bye.